नमस्कार, The Fourth Pillar में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ अंजलि। कौन है भारत के जेम्स बॉन्ड, जिनके नाम से पाकिस्तान भी थर-थर कांपता है? दोस्तों, आज की कहानी एक ऐसे शख्सियत की है जिसको भारत का जेम्स बॉन्ड भी कहा जाता है। जी हाँ, हम जिनकी बात कर रहे हैं वे इंडिया के current national security adviser Ajit Doval हैं। इंडिया के टॉप स्पाई और सुपर कॉप माने जाने वाले अजीत डोभाल की असल कहानी किसी थ्रिलिंग मूवी से कम नहीं है। पाकिस्तान आज भी इनके नाम भर से थर-थर कांपता है। कभी वेश बदलकर सब्जी वाला तो कभी रिक्शे वाला, कभी धर्म बदलकर दूसरे देश का नागरिक बनकर रहना तो कभी दुश्मनों के साथ मिलकर उनसे ही उनकी सारी जानकारी निकालना। अपने 30 साल की जर्नी में ऐसे ऐसे काम किए हैं जो जासूसी की दुनिया में शायद ही पहले किसी ने कर दिखाया हो। वह देश के बड़े-बड़े दुश्मनों को घुटनों पर ले आए हैं। वर्ष 2019 की film Uri the surgical strike में डोभाल को परेश रावल द्वारा चित्रित किया गया था। 77 साल की उम्र में भी वो बिल्कुल फिट और एक्टिव दिखाई देते हैं। उन्होंने नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाया है। आज हम बात करेंगे अजीत डोभाल की जीवनी और उसके साथ-साथ उनसे जुड़ी कुछ अहम उपलब्धियों के बारे में। अजीत डोभाल पढ़ने में शुरू से ही काफ़ी तेज थे। उनका जन्म 20 जनवरी 1945 में उत्तराखंड के पौड़ी-गढ़वाल में एक सैनिक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उनके पिता मेजर जी.एल डोभाल इंडियन आर्मी के एक ऑफिसर थे। उनकी शुरुआती पढ़ाई एक आर्मी स्कूल से हुई थी। 22 की उम्र में उन्होंने युनिवर्सिटी ऑफ आगरा से इकोनॉमिक्स में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। अर्थशास्त्र में पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद वह आईपीएस की तैयारी में लग गए और 1968 में केरल कैडर के आईपीएस अधिकारी बने। जो मैडल किसी आईपीएस अफसर को 17 साल बाद दिया जाता है, वह मैडल अपने सेवा के सिर्फ 6 सालों में ही पा लिया था। चलिए अब उनकी कुछ उपलब्धियों के बारे में बात करते हैं। nsa ajit doval pakistan में बतौर जासूस काम कर चुके हैं। करीब 7 सालों तक पाकिस्तान में भारत की ओर से अंडरकवर जासूस बनकर रह चुके हैं। वे वहां मुसलमान बनकर रहते थे। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने भारत लौटने के बाद कई अहम ऑपरेशन को अंजाम दिया। माना जाता है कि डोभाल ने उरी हमले के बाद पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक की रणनीति बनाने में अहम भूमिका निभाई थी। पाकिस्तान में 7 साल जासूस बनकर बिताए और इसी दौरान वहां की आर्मी में मार्शल की पोस्ट तक पहुंचे। 1984 में भारतीय सेना द्वारा चलाया गया ऑपरेशन ब्लू स्टार के वक्त पाकिस्तानी जासूस की भूमिका निभाकर खालिस्तानियों का विश्वास जीतकर सेना को गुप्त सूचना मुहैया करवाकर ऑपरेशन सफल बनाने का काम भी अजीत डोभाल ने किया। वे भारत के एकमात्र नॉन आर्मी पर्सन हैं जिन्हें कीर्ति चक्र से नवाजा गया।
जब वह आईबी के चीफ थे, उस दौरान उत्तर पूर्व में ललडेंगा के नेतृत्व में मिजो नेशनल फ्रंट ने हिंसात्मक माहौल बना रखा था। ऐसे में उन्होंने उसका विश्वास जीतकर वहां का माहौल शांतिप्रिय बनाया। इसके साथ ही बलूचिस्तान में RAW को फिर से एक्टिव करने का जिम्मा भी डोभाल। उत्तर पूर्व में सेना पर हुए हमले के बाद सीमा पार करके आतंकियों पर सर्जिकल स्ट्राइक करने की सफल योजना भी उनकी ही बुद्धिमत्ता का सबूत है, जिसमें सेना ने म्यांमार में 5 किलोमीटर अंदर घुसकर करीब 50 आतंकियों को मौत के घाट उतारा। धन्यवाद, अभी के लिए बस इतना ही। बने रहे The Fourth Pillar के साथ।
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।